नमस्कार दोस्तों, आज का ये प्लान 26 बाई 42 फीट के घर के लिए रेडी किया गया है। पूरा वास्तु के अनुरूप ये प्लान आपके लिए बनाया गया है। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं, प्लान आपका उत्तरमुखी घर के लिए है, यानी कि अगर आपके प्लाट का जो फेस है वो उत्तर दिशा की रोड पर खुल रहा है तो ये प्लान आपके लिए काफ़ी उपयुक्त रहेगा। सबसे पहले देखिए, हर घर का, हर प्लाट का अगर आप फैक्ट्री, दुकान या कोई भी ज़मीन के ऊपर निर्माण करने जा रहे हैं तो उसका एक विशेष वास्तु होता है, उसकी विशेष एक दिशा होती है, उसी के अनुरूप उसका निर्माण करना चाहिए। तो आज का जो प्लाट है वो उत्तरमुखी प्लाट है, मेन रोड उत्तर दिशा में जा रही है, ठीक है। इधर आपकी पूर्व दिशा रहेगी और पीछे की तरफ दक्षिण है, इधर पश्चिम दिशा है। प्लाट की आगे से चौड़ाई 26 है, इस कॉर्नर से यहाँ तक 26 फीट की चौड़ाई रहेगी और इस कॉर्नर से लेकर यहाँ तक भी 26 फीट की चौड़ाई है। प्लाट की लंबाई की बात करें तो पूर्व दिशा की तरफ जो दीवार बनेगी वो आपकी 42 फीट की लंबाई में है और पश्चिम पश्चिम दिशा की तरफ जो दीवार बनेगी वो भी 42 फीट की लंबाई में रहेगी। खास बात यह रहेगी कि ये प्लाट सिर्फ आपका आगे से यानी कि फ्रंट ओपन है। मोस्टली ऐसे प्लाट होते हैं जिनके अंदर सिर्फ आगे से फ्रंट ओपन होता है, सिर्फ आगे की तरफ खुला रहता है, दोनों तरफ पड़ोसी के मकान रहते हैं, पीछे भी पड़ोसी का मकान रहता है। तो उसी अनुरूप ये पूरा प्लान रेडी किया गया है जो काफी आपके उपयोगी भी रहेगा। सबसे पहले देखिए, उत्तरमुखी घर है तो मुख्य द्वार हमने ईशान कॉर्नर में इस कॉर्नर से यहाँ तक मुख्य द्वार दिया है, जिसको हम मेन डोर बोलते हैं। इससे आप जैसे ही अंदर एंटर करते हैं तो आप देख पा रहे हैं 12 फीट लंबाई में और 12.5 फीट की चौड़ाई में पार्किंग एरिया रखा गया है, जहां पर आप आराम से पार्क कर सकते हैं। साइड में जो आप ये ग्रीन देख रहे हैं, जो हमने पॉइंट दे रखे हैं, ग्रीन आपके मार्क लगा रखे हैं, ये आपको यहाँ पर आप अपने पेड़ पौधे वगैरह, तुलसी के पौधे वगैरह लगा सकते हैं, जो घर में काफ़ी उपयुक्त रहते हैं और आपका घर का पॉजिटिव एनर्जी लेवल काफ़ी बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर पार्किंग होगी। उसके बाद में पूर्व दिशा की तरफ दूसरों की प्रॉपर्टी होने के कारण यहाँ पर हमने तीन फीट की चौड़ाई में पूरी एक गैलरी छोड़ दी है, जिसमें आपकी काफ़ी अच्छा वेंटिलेशन रहेगा और पूर्व की तरफ ओपन गैलरी छोड़ने से अपना जो घर का पॉजिटिव लेवल है वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। उसके बाद में देखिए, एक दरवाजा आपका यहाँ पर लग रहा है, अंदर एंटर करते बारह बाई बारह का एक रूम दिया गया है, जो आपके फ्रंट में गेस्ट रूम रहेगा और कॉमन भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो काफ़ी स्पेस में रूम रहेगा। रूम की एक विंडो आपकी फ्रंट में रोड की तरफ खुल जाएगी, एक विंडो आपके पार्किंग की तरफ खुल जाएगी। उसके बाद में पार्किंग से घर के अंदर आने के लिए जो मुख्य दरवाजा होता है, जिसे मेन डोर कहते हैं, वास्तु के नियमानुसार मुख्य दरवाजा आपका एकदम वास्तु के अनुरूप होना चाहिए, वरना आपके घर में आमदनी काफ़ी कम रहेगी, खर्चे काफ़ी ज़्यादा रहेंगे, घर में कलह कभी ख़त्म नहीं होती है अगर आपका घर वास्तु के अनुरूप नहीं बना रहता है तो। तो यहाँ पर आपका मुख्य दरवाजा है। मुख्य दरवाजे से जैसे आप अंदर एंटर करते हैं, यह आपका हॉल है। साढ़े तेरह फीट की चौड़ाई में हॉल रहेगा, चौदह फीट की लंबाई में हॉल है। पूरा वास्तु के according hall plus dining area दिया गया है। ये कॉर्नर हमारा ईशान कॉर्नर है, तो यहाँ पर हम अपना पूजा घर, जो ओपन आजकल पूजा घर रखते हैं मोस्टली लोग, अगर आप लकड़ियाँ मार्बल्स के पूजा घर मार्केट में काफ़ी अच्छे से अवेलेबल मिलते हैं, वो यहाँ पर आप स्थापित कर सकते हैं। बट वास्तु के अनुरूप ही आपको इसी स्थान पर स्थापित करना है, तभी आपको पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। उसके बाद में देखिए मुख्य द्वार आपका यह हो गया, एक दरवाजे हमने आपके पूरब की तरफ और दे दिया है, जिससे हमारे घर के वास्तु में चार चांद लगेंगे और घर में अच्छी पॉजिटिव एनर्जी रहेगी, धन धान्य सुख समृद्धि बढ़ेगी और घर में निरोगी काया रहेगी सबकी। उस हिसाब से यहाँ पर एक दरवाजा दिया गया ताकि आपका बहुत भी बेटर आपका घर बन सके वास्तु के अकॉर्डिंग। एक विंडो हमने फ्रंट में ओपन कर दी है, दो छोटी छोटी विंडो आप इस साइड में ओपन कर सकते हैं ताकि पूरा रोशनी से भरपूर घर रहे और अच्छी आपका वेंटिलेशन गजब का रहे हॉल का। उसके बाद आप इधर एंटर करते ठीक सामने आप देखेंगे यहाँ पर एक दरवाजा है सामने और नौ बाई साढ़े नौ फीट का आपका ये किचन रसोई घर दिया गया है जो अग्नि कॉर्नर में दिया गया है, पूरा वास्तु को ध्यान में रखते हुए। एक विंडो हमने आपके तीन फीट की गैलरी में खोल दी है जो पूरी आपकी ओपन रहेगी आगे से लेकर यहाँ तक, और ये आपका ग्रीन एरिया रहेगा, तुलसी के अशोक के वृक्ष वगैरह आप इस हिसाब से यहाँ पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आपका किचन का अच्छे से वेंटिलेशन होगा। फिर किचन के आप इधर एंटर करते हैं, यहाँ पे एक दरवाजा लग रहा है, यहाँ पर आपका चार बाई पाँच फीट का वाश एरिया दे रहे हैं और यहाँ पर इसकी एक वेंटिलेशन विंडो, बड़ी विंडो तीन फीट की गैलरी में ओपन हो रही है। इस दरवाजे के ठीक सामने आप देखेंगे यहाँ पर एक दरवाजा लग रहा है और बारह बाई चौदह फीट का एक बड़ा सारा कमरा दिया गया है। कमरे की एक विंडो हमने इस साइड की रोड में ओपन कर दी है क्योंकि इस साइड में इस प्लान के अंदर हमने रोड ले रखी है। अगर आपके तीनों तरफ अगर अदर प्रॉपर्टी है तो भी आप इस प्लान के अकॉर्डिंग वर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके अदर प्रॉपर्टी है तो इस जो ये आपका रूम रहेगा, दरवाजे के ठीक सामने ऊपर आपकी तरफ वेंटिलेशन का जो स्पेस रहता है, वेंटिलेशन का जो फैन लगता है वो आपके इस रूम में रहेगा, क्योंकि दोनों तरफ आपके अदर प्रॉपर्टी रहेगी तो दोनों तरफ भी आपके कोई भी तरह का विंडो वगैरह ओपन नहीं रहेगा। ठीक है, अगर आपके इधर ओपन स्पेस है या पीछे ओपन स्पेस है तो आप विंडो रखेंगे। उसके बाद में आप देखिए इधर एंटर करते हैं तो आप देखेंगे पाँच बाई आठ फीट में कॉमन लेट बाथ है। पीछे की तरफ इस प्लान में रोड दे रखा है, इसलिए हमने यहाँ पर वेंटिलेशन विंडो दे दिया है। अगर आपके रोड नहीं है, जैसा कि हमने स्टार्ट में कहा कि तीनों तरफ अदर प्रॉपर्टी है, उस हिसाब से अगर आपके है तो आप यहाँ पर दो फीट का, दो बाई पाँच फीट का एक ओटीएस रख सकते हैं, जिससे इसका अच्छे से वेंटिलेशन हो जाएगा और वेंटिलेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। उसके बाद में हॉल से आप इधर एंटर करते हैं तो यहाँ पर आपका सीढ़ियाँ आई है, पूरी वास्तु के अकॉर्डिंग सीढ़ियाँ हैं जो आपकी पूरी क्लॉकवाइज सीढ़ियाँ रहेगी। दो रूम का प्यारा सा घर है, नक्शा देखने में आपको इतना गजब लग रहा है तो आप सोचिए जब आप घर बनाएंगे कितना बेटर बनेगा। वास्तु के अनुसार अगर आप अपना घर का निर्माण करते हैं तो ऑटोमेटिक आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी रहती है, ऑटोमेटिक आपके खर्चे कम रहते हैं, आमदनी ज़्यादा रहती है और आपको खुद को एक एनर्जी फील होती है, हैप्पीनेस रहती है घर के अंदर। तो उस चीज़ को आपको फील करना है तो वास्तु के अकॉर्डिंग ही घर का निर्माण करवाइए हमेशा, ताकि इन फ्यूचर आपको काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस लाइफ में देखने को मिले। आज के लिए इतना ही। अपने बच्चों के भविष्य के लिए घर का निर्माण वास्तु अकॉर्डिंग करवाइए। धन्यवाद।